हेलो दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने पाइनस का मेल गैमेटोफाइट डिस्कस किया था। इस वीडियो में हम पाइनस के Female Gametophyte का स्ट्रक्चर और डेवलपमेंट डिस्कस करेंगे। तो आइए स्टडी करते हैं। हमने आपको बताया हुआ है कि आमतौर पर जो पाइनस है वो हेटेरोस्पोरस प्लांट है, जिसमें माइक्रोस्पोर्स और मेगास्पोर्स दोनों बनते हैं। तो माइक्रोस्पोर्स तो डेवलप होकर मेल गैमेटोफाइट का निर्माण करते हैं, जबकि मेगास्पोर्स डेवलप होकर Female Gametophyte का निर्माण करते हैं। तो यहाँ पर जो मेगास्पोर है वो Female Gametophyte के लिए मदर सेल का कार्य करता है। इसमें जैसे ही, अ, मेगास्पोर्स बन जाते हैं तो मेगास्पोर्स का सबसे पहले आकार में वृद्धि होना प्रारंभ होता है। जो मेगास्पोर बनते हैं सबसे पहले उनका आकार में वृद्धि होती है। आकार में वृद्धि होने के साथ-साथ जो उसका न्यूक्लियस है, मेगास्पोर का जो न्यूक्लियस है वो कंटिन्यूअस डिवाइड होना प्रारंभ कर देता है और कई सारे न्यूक्लियोलाई, अ, बन जाते हैं। नंबर ऑफ न्यूक्लियस या न्यूक्लियोलाई काफ़ी संख्या में हो जाते हैं। जैसे ही ये जो, आ, न्यूक्लियोलस इसका या न्यूक्लियस इसका, आ, डिवाइड हो रहा होता है, उस दौरान इसके मध्य में एक वैक्यूल डेवलप हो जाती है। वैक्यूल डेवलप होने से जो, आ, न्यूक्लियाई हैं वो पेरिफेरल अरेंज हो जाते हैं। सारे के सारे जो न्यूक्लियाई हैं जो कि लगभग दो से ढाई हज़ार हो सकते हैं, अलग-अलग जातियों में इनकी संख्या अलग-अलग होती है। तो ये जो, अ, केंद्रक हैं, इतने सारे केंद्रक जो बन जाते हैं वो उस रिक्तिका के चारों ओर एक परत के रूप में, अ, परिधीय भाग में एकत्रित हो जाते हैं। परिधीय भाग में जब एकत्रित हो जाते हैं तो धीरे-धीरे अब इसमें भित्ति निर्माण, अर्थात इसमें अब वॉल फॉर्मेशन स्टार्ट होता है। इसमें वॉल फॉर्मेशन स्टार्ट होता है और वो wall formation, अ, वॉल फॉर्मेशन स्टार्ट होता है परिधि से केंद्र की ओर। तो इसमें एक्चुअली परिधि से केंद्र की ओर अब कोशिका निर्माण प्रारंभ होता है। जैसे जैसे कोशिका निर्माण प्रारंभ होता है वैसे वैसे वो जो वैक्यूल है वो छोटी होती जाती है। और इसमें जो अलग से एक बात आपको यहाँ नज़र आएगी जो कि साइकस से इसे डिफरेंट, अ, डिफरेंस जिसका हम की कर कह सकते हैं कि भाई ये साइकस से इसका थोड़ा अलग है। इसमें क्या होता है, जब, अ, वॉल फॉर्मेशन हो रहा होता है तो जो सेल्स बनती हैं आमतौर पर वो radially elongated multi nucleate cells बनती हैं। Radially elongated multi nucleate cells बनती हैं जो, अ, शेप में ट्यूब लाइक होती हैं, इन्हें एल्वियोलाई कहते हैं। Tube like.
मल्टीन्यूक्लिएट इलोंगेटेड सेल्स बनती हैं जिन्हें एल्वियोलाई कहा जाता है। ये जो एल्वियोलाई बनती हैं मल्टीन्यूक्लिएट होती हैं, लेकिन बाद में फर्दर जब आगे इनमें डेवलपमेंट होता है तो ये अलग-अलग हो जाती हैं और यूनिन्यूक्लिएट यानी एक केंद्र की कोशिकाओं में विभक्त हो जाती हैं और एक केंद्र की कोशिकाओं के विभक्त होने से जो कोशिकाओं का पूरा की पूरा एक मास बनता है, समूह बनता है, वो ही कोशिकाओं का समूह या मास फाइनली Female Gametophyte या जिसे कह सकते हैं आप एंडोस्पर्म कहलाता है। तो यहाँ पर प्रोथेलस भी इसको कहा जाता है, प्रोथेलस या एंडोस्पर्म कहते हैं, उसका यहाँ पर निर्माण होता है। तो यहाँ पर कुल मिलाकर आप ये देख रहे हैं कि फर्टिलाइजेशन से पहले ही इसमें एंडोस्पर्म बन गया है, एंडोस्पर्म या प्रोथेलस। ध्यान से आ, सो समझने वाली चीज़ है ये कि यहाँ पर जो प्रोथेलस या एंडोस्पर्म बना वो फर्टिलाइजेशन से पहले ही बन गया है। इसका मतलब ये हुआ कि यहाँ पर जो फर्टिलाइजेशन से पहले अगर ये स्ट्रक्चर बनेगी एंडोस्पर्म या प्रोथेलस, तो इसका मतलब ये हैप्लॉइड होगा और ये एंजियोस्पर्म की तुलना में यहाँ पर एकदम अलग होता है। वहाँ पर आफ्टर फर्टिलाइजेशन बनता है और ट्रिप्लॉइड होता है, जबकि इधर पाइनस में यानी ये कह सकते हैं आपकी जिम्नोस्पर्म में जो एंडोस्पर्म है वो बिफोर फर्टिलाइजेशन बन जाता है और हैप्लॉइड होता है। तो इस प्रकार से यहाँ पर एक सेलुलर स्ट्रक्चर बन जाती है, सेलुलर स्ट्रक्चर जिसको हम एंडोस्पर्म या प्रोथेलस कहते हैं। ये एंडोस्पर्म या प्रोथेलस जो बना, इसके चारों ओर जो न्यूसेलस की सेल्स हैं, न्यूसेलस जहां पर ये बन रहा है, तो न्यूसेलस की जो सेल्स हैं वो इसके चारों ओर दो से तीन लेयर बनाती हैं, दो से तीन लेयर कवरिंग बना देती हैं इसके चारों ओर, जिसे एंडोस्पर्म जैकेट कह सकते हैं, स्पॉन्जी लेयर या एंडोस्पर्म जैकेट कहते हैं। और इसकी तुलना आप एंजियोस्पर्म के टेपिटम से कर सकते हैं। जो एंजियोस्पर्म में टेपिटम पाई जाती है उसकी तुलना इस स्पॉन्जी लेयर या एंडोस्पर्म जैकेट से की जा सकती है। तो इस प्रकार से ये Female Gametophyte बनता है। अब इस Female Gametophyte के बन जाने के बाद इसमें निर्माण होता है आर्किगोनियम का। आर्किगोनियम का डेवलपमेंट कैसे होता है, ये डेवलपमेंट आप इस फ्लो चार्ट में ब्रीफली बड़े आसानी से समझ सकते हैं। आमतौर पर ये जो Female Gametophyte है इसमें माइक्रोपाइलर एंड की ओर की कुछ कोशिकाएं बाकी कोशिकाओं से, बाकी सेल से थोड़ी अलग हो जाती हैं। जैसे कि मैंने पिछली बार भी बताया था आपको, ये जो सेल्स हैं पहली बात तो माइक्रोपाइलर एंड की तरफ है, ये ध्यान रखने वाली बात है। और इनकी जो आकार आकृति है वो दूसरों से अलग हो जाती है, कुछ आकार में बड़ी हो जाती है, इनका साइटोप्लाज्म डेंस हो जाता है, न्यूक्लियस भी इनका बड़ा हो जाता है। इस प्रकार से ये जो सेल हैं जो बाकी सेल से अलग हो जाती हैं इन्हें आर्किगोनियल इनिशियल कहते हैं, या ये आर्किगोनियल इनिशियल की तरह कार्य करती हैं।
इस फ्लो चार्ट्स में आप देख रहे हैं कि जो आर्किगोनियल इनिशियल होती है उनमें एक पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है। पेरिक्लाइनल डिवीजन होने से दो प्रकार की सेल्स बनती हैं, एक प्राइमरी नेक इनिशियल और दूसरी सेंट्रल सेल। ये जो प्राइमरी नेक इनिशियल होती है इसमें दो वर्टिकल डिवीजन होते हैं, एक के बाद एक परपेंडिकुलर। तो इस प्रकार से चार नेक सेल्स बन जाती हैं। चार नेक सेल्स जो अलग-अलग जातियों में टीयर्स के हिसाब से अलग-अलग हो सकती हैं। फिर ये जो चार नेक सेल्स बनी इनमें अगेन एक ट्रांसवर्स डिवीजन हो जाता है और इससे चार से कितनी सेल बन जाती है, आठ। तो इस प्रकार से इसमें एट सेल नेक का निर्माण हो जाता है। ये आठ कोशिकाएं आर्किगोनियम नेक का निर्माण करती हैं। तो प्राइमरी नेक इनिशियल फाइनली निर्माण कर देती हैं एट सेल आर्किगोनियल नेक का। दूसरी सेंट्रल सेल आप देख रहे हैं, सेंट्रल सेल में अगेन पेरिक्लाइनल डिवीजन होता है। पेरिक्लाइनल डिवीजन होने से इसमें भी दो सेल बनती हैं, एक वीसीसी वेंट्रल कैनाल सेल और दूसरी एग सेल। इसमें जो वेंट्रल कैनाल सेल है उसका न्यूक्लियस भी कुछ जातियों में कुछ समय बाद ही डिजनरेट हो जाता है और अब जो वेंट्रल वाला पार्ट है आर्किगोनियम का उसमें केवल एग सेल ही रहता है। तो इस प्रकार से Female Gametophyte या प्रोथेलस या एंडोस्पर्म, इसमें आर्किगोनियम का निर्माण हो जाता है। आर्किगोनियम का जो ये निर्माण की पूरी प्रोसेस है ये आगे आपको एक्सप्लेन भी की हुई है, आप उसके नोट्स यहाँ से तैयार कर सकते हैं। सिंपल वर्ड्स में ये पूरी की पूरी प्रोसेस यहाँ पर आपको एक्सप्लेन की हुई है। जब एग बन चुका होता है, पिछले वीडियो में हमने आपको बताया कि मेल गैमेट्स भी बन चुके होते हैं, यानी मेल और फीमेल गैमेट दोनों बन चुके हैं। इसका मतलब अब जो अगला स्टेप आएगा वो पॉलिनेशन आएगा। पॉलिनेशन में जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो अब यहाँ तक पहुँचेंगे। तो यहाँ पर जो पॉलिनेशन है वो वायु द्वारा होता है, वायु परागण होता है, जैसा कि अभी पहले ही आपको बताया ही था। आमतौर पर जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो डिस्पर्सल होने के बाद कुछ समय तक हवा में रहते हैं। इसके बाद आमतौर पर जो नेक है, आर्किगोनियम नेक, उसमें इसके अपर पार्ट जो आर्किगोनियम नेक का हम जिसको मुख कह सकते हैं, उस पर कुछ इस प्रकार के सबस्टांसेस आते हैं जिनमें अलग-अलग पदार्थ भी पाए जाते हैं, जैसे ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, सुक्रोज है। ये कुछ पदार्थ होते हैं जो इससे एक मिक्सचर बनकर इन उसके आर्किगोनियम के मुख पर आ जाता है। इसके बाद इस फ्लूइड पर जो कि आर्किगोनियम के मुख पर आ जाता है, इसमें वायु में उड़ते हुए परागकण आकर चिपक जाते हैं। इनमें से कई परागकण चिपकते हैं और इसके बाद ये परागकण आर्किगोनियम नेक से होते हुए अंदर की ओर, वेंटर की ओर पहुंचते हैं। वेंटर की ओर जब ये पहुंचते हैं तो इनमें से इसके बाद सारे के सारे परागकण एग से फ्यूज नहीं होते, इनमें से केवल एक ही पॉलन ग्रेन जो होगा वो एग से फ्यूज होगा, वो आगे की प्रोसेस जो हमारी आएगी फर्टिलाइजेशन उसमें आता है। तो यहाँ पर पॉलिनेशन में सिर्फ हमें इतना बताना होता है कि किस प्रकार से जो पॉलन ग्रेन्स हैं वो, आ, आर्किगोनियम तक पहुँचते हैं, आर्किगोनियम नेक तक पहुँचते हैं और उसके बाद फिर वो उसमें अंदर आते हैं। तो इतना सा ही आपको पॉलिनेशन में बताना होता है। इसके बाद फिर जो अगली प्रोसेस आती है वो है आपका फर्टिलाइजेशन। जैसा कि कुछ सिंपल से पॉइंट्स में वो मैंने लगभग पिछले, अ, स्लाइड में बता ही दिया है। Fertilization takes place after 1 year of pollination. एक ये इंपॉर्टेंट बात है जो ध्यान रखनी है कि पराग, परागण होने के एक साल बाद इसमें फर्टिलाइजेशन होता है। The pollen tube enters the tip of the archegonium by forcing itself between the cells of the nucleus, nucellus. Force, uh, between the cells of the nucellus. जो पोलन ट्यूब बनती है जिसमें कि मेल गैमीट्स होते हैं, वो पोलन ट्यूब अब एंटर करती है आर्किगोनियम में और आर्किगोनियम में पहुँचने के बाद वो वेंटर तक पहुँच जाती है। Pollen tube wall is disintegrated by the enzyme secreted by the egg and eventually two male nuclei are released. इसके बाद जो पोलन ट्यूब का अग्रभाग है मुख, वो एंजाइमेटिक क्रिया से, एंजाइमेटिक एक्शन से डिसॉल्व हो जाता है और जो दोनों, आ, मेल गैमीट्स हैं वो फ्री हो जाते हैं वेंटर में। दोनों मेल गैमीट वेंटर में फ्री हो जाते हैं। उनमें से एक मेल गैमीट एग से फ्यूज होकर डिप्लॉयड जाइगोट का निर्माण करता है। इस प्रकार से यहाँ पर एक ही, अ, मेल गैमीट काम आता है, बाकी के जो इसमें, अ, और एक मेल गैमीट दूसरा बचा हुआ और बाकी जो दो न्यूक्लियस थे वो डिस्ट्रॉय हो जाते हैं या डिजनरेट हो जाते हैं। केवल एक ही मेल गैमीट है जो कि, अ, फ्यूज होता है एग के साथ और बनाता है डिप्लॉयड जाइगोट। अब ये यहाँ पर जो जाइगोट बनेगा उसमें जब फर्दर डेवलपमेंट होगा तो उससे एम्ब्रियो बनेगा। तो इस प्रकार से ये जो, अ, Female Gametophyte बना, इसके बाद यहाँ पर पॉलिनेशन हुआ और पॉलिनेशन के बाद फर्टिलाइजेशन, और फर्टिलाइजेशन से जो लास्ट में एंड प्रोडक्ट हमारे पास प्राप्त होता है वो है डिप्लॉयड जाइगोट। अब ये डिप्लॉयड जाइगोट बनाएगा एम्ब्रियो। तो अगले वीडियो में हम स्टडी करेंगे कि इसमें एम्ब्रियो का डेवलपमेंट कैसे होता है और फिर उसमें स्ट्रक्चर ऑफ सीड यानी सीड कैसे बनता है। ये लास्ट में हम उस वीडियो में इस पाइनस को कंप्लीट करेंगे। Thank you.